क्या कहूँ? कैसे कहूँ?
किससे कहूँ?
कौन सुनेगा?
समझेगा क्या?
हंसेंगे तो नहीं।
डरती हूँ।
कोई नहीं है।
कुछ नहीं हो सकता।
ये आवाजें हैं हमारे ही मन की, लेकिन
हर समस्या का है समाधान। mann ki baat. mann ki baat.
mann ki baat में आज फिर आप सबका बहुत बहुत स्वागत। मन का एक और पन्ना खोलते हैं और बात करते हैं रिश्तों की, उस बंधन की जिसे पवित्र माना जाता है, जिसे परमानेंट माना जाता है और जिसे ये भी कहा जाता है कि ये बंधन सात जन्मों का है, यानी कि मैरिज, शादी या विवाह। लेकिन आज क्या हुआ है कि ये बंधन, ये रिश्ता, इसी की नींव हिलने लग गई है।
शादी के बारे में मेरा ख्याल है कि शादी तो वैसे तो ज़रूरी है, पर न हो तो ज़्यादा अच्छा है। मैंने इतने इतने सारे एक्सपीरियंस देखे अपने बारे में, औरों के बारे में, फ्रेंड्स के बारे में। हर लेडी या हर लड़की शादी करने के बाद सुखी नहीं होती।
मैरिज के बाद या मैरिज के टाइम में जो भी लाइक आजकल प्रॉब्लम्स आती हैं, उसका एक फैक्टर तो है आज की जॉब, आज की नौकरी, जहाँ की हस्बैंड भी काम करते हैं और वाइफ भी काम करती है। वो उनके जो वर्किंग आ रहे हैं या मेट्रो की जो लाइफ है, जो घर आते आते उनको इतना टाइम हो जाता है, अपने लिए टाइम नहीं मिलता है।
शादी से पहले आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी इतनी नहीं होती है। शादी के पहले आप कहाँ जाते हैं, even if you are living alone, आप अकेले रह रहे हैं, तो अगर आपको घर आके खाना बनाने का मन नहीं है तो you can go to restaurant और आप टिफ़िन मंगा सकते हैं और you can order to Pizza Hut और but after marriage it's not possible because office hours ख़त्म होने के बाद इवन आप जब ट्रैवल करते हैं तो आपके दिमाग में चलता है आज शाम को घर जाके क्या बनाना है। तो this is a thin line between after marriage and before marriage, that is called responsibility.
उसने मेरी हर एक कदम पे मेरी मदद की है, लेकिन सम, कई बार मैं इस चीज़ को ग्रांटेड ले लेता हूँ कि जो मैं करूँगा वो इसको एक्सेप्ट करेगी करेगी।
समाधान है इस रिश्ते को बचाने का, ये रिश्ता बचाया भी जाए या नहीं, ये सब बातें हैं जिन्हें हम आज शामिल करेंगे अपनी इस कड़ी में। हर बार की तरह हमारे साथ हैं हमारे इस पूरे सफ़र के हमसफ़र जाने माने साइकियाट्रिस्ट डॉक्टर अवधेश शर्मा जी। उनका बहुत बहुत स्वागत, नमस्कार।
नमस्कार।
couples के साथ उनकी काउंसलिंग करते हुए, उनके mann ki baat को समझते हुए हमारे साथ हैं क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट गुंजन राइडर जी। आपका बहुत बहुत स्वागत, नमस्कार।
नमस्कार।
आप ही से शुरुआत करते हैं बातचीत की गुंजन जी। विवाह का ये जो बंधन है, ये इतना ऐसा लगता है चरमराता हुआ सा नज़र आ रहा है। क्या ऐसा हो गया है समाज में, ऐसा क्या बदलाव आया है?
मुझे लगता है सबसे पहले तो समाज में जो महिलाएँ हैं वो अब ज़्यादा एजुकेटेड हैं और ज़्यादा करियर ओरिएंटेड होती जा रही हैं धीरे धीरे और इस वजह से जो एक शादी में एक्सपेक्टेशंस होती हैं, अपेक्षाएँ होती हैं एक दूसरे से, उसमें बदलाव आता जा रहा है।
प्रॉब्लम्स पहले भी रहती थी, क्या ये सचमुच नींव डगमगा रही है, प्रॉब्लम्स आ रही हैं या हम ज़्यादा डर रहे हैं?
आंकड़े देखें तो ज़्यादा मैरिजेस टूट रही हैं। ज़्यादा मैरिजेस में लोग बिना टूटे डाइवोर्स हुए भी एक दूसरे के साथ जो मनमुटाव है वो बढ़ रहा है और उसको कई प्रकार से लोग हैंडल करते हैं। कुछ या तो उसके बारे में बात ही नहीं करते, या कुछ लड़ाई झगड़ा करके और जीते रहते हैं, या एक दूसरे से अलग हो जाते हैं, डाइवोर्स तक बात नहीं आती, या जो कि आमतौर पे अब देखने पे आया है कि धीरे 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 सिमरता रहता है। फ़र्क ज़रूर आया है पहले की विवाह में और आज के विवाह में।
जैसे कि आपने कहा कि समीकरण बदले और विमेन ने अपना रोल रिवर्सल किया है और थोड़ा सा ज़्यादा प्रोमिनेंटली बाहर आ रही हैं वो। What is the solution, how do we go about it?
एक विवाह में सबसे पहले तो पति पत्नी इन्वॉल्व्ड हैं, फिर उनकी फैमिलीज इन्वॉल्व्ड हैं, फिर उससे बड़ा जो लार्जर सोशल सर्कल है, समाज है, हर लेवल पे इस चेंज को समझने और एक्सेप्ट करने की ज़रूरत है कि हाँ ये चेंज आ रहा है। हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं अब कि जो महिलाएँ हैं उनकी भी अपेक्षाएँ बदल रही हैं और वो अपनी अपेक्षाओं को आगे लाना चाह रही हैं, जो पहले शायद कम बोला करती थी, अब ज़्यादा उस चीज़ को सामने लाना चाह रही हैं और इस वजह से कुछ क्लैशेस जो हैं, कुछ मनमुटाव जो हैं वो ज़्यादा बढ़ रहे हैं।
इन बदलाव की वजह से जो बेसिक पर्सनालिटी पैटर्न्स हैं, चाहे वो ईगोज़ हों, चाहे वो डिमांड्स हों, चाहे वो एक्सपेक्टेशंस हों, चाहे वो रोल रिवर्सल जिसे कहते हैं वो हों, जो कि हो रहे हैं, होने भी चाहिए, लेकिन उनकी एक्सेप्टेंस और उसी के साथ साथ उसके साथ कंफर्टेबल हो जाना, वो अभी समाज में नहीं आया। तो एक प्रोसेस है जिसकी हम बॉटम लाइन की तरफ जा रहे हैं और शायद बॉटम लाइन पे पहुँचे नहीं हैं, अभी और कुछ नीचे का स्लाइड होना बाकी है।
मतलब प्रॉब्लम तो है, लेकिन जो लव मैरिज है जिसके साथ मतलब जान जानते हैं हम एक दूसरे को और काफ़ी लंबा वक्त गुजार चुके हैं, वहाँ पर भी हमने सब कुछ बात किए हुए के बाद भी वो मधुर प्यार का रिश्ता कब कड़वाहट में बदल बदल जाता है, हमें नहीं खुद पता चल पाता।
एक कोई पर्टिकुलर पॉइंट नहीं है जहाँ से बदलाव होने लगता है, ये धीरे-धीरे शुरू का फेज़, जैसे शुरू के महीने या शुरू के कुछ साल भी अच्छे निकल जाते हैं, क्योंकि उस समय हम अपने बेस्ट कोशिश कर रहे होते हैं। धीरे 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 जब हम देखते हैं कि डे टू डे ग्राइंड जिसे हम बोलते हैं कि हम अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में उलझ गए हैं, अपने अपने careers को संभाल रहे हैं, घर की और ज़िम्मेदारियां संभाल रहे हैं, तो एक दूसरे के लिए वो समय निकालना कम हो जाता है, या एक दूसरे के, अ, के लिए अपने रिश्ते को बनाने के लिए हम उसमें जितना अपना एफर्ट पहले डाला करते थे, वो एफर्ट अब हम धीरे-धीरे कम कर देते हैं।
अगर हम फेजेस को समझ लें तो फिर उसके जो समाधान हैं वो भी उसी प्रकार से होंगे। कुछ लोगों की expectation beginning of the marriage ही बिल्कुल अलग है। शादी से पहले कुछ और दिखाया और जिस दिन शादी हुई उन्होंने सोचा कि चलो अब सब कुछ हो गया, अब जो चाहते हैं वो मिले, मुझे कुछ ना देना पड़े। तो वहाँ पे ब्रेकडाउन फर्स्ट मंथ और टू मंथ्स में ही शुरू हो जाते हैं। सेकंड स्टेज आती है जबकि बहुत अच्छा चल रहा है, लेकिन वहाँ पे मे बी आफ्टर वन ईयर, जैसा कि कहा कि धीरे धीरे आप और चीज़ों में गुमना शुरू हो जाते हैं, अपने करियर में, दूसरे रिश्तों में, और वहाँ पे फिर किसी को लगता है कि मुझे पूरा समय नहीं मिला, मुझे पूरा ध्यान नहीं मिला, मुझे पूरा प्यार नहीं मिला। और वहाँ पर फिर जो पुराने आपकी पर्सनालिटी है, संस्कार हैं, इनसिक्योरिटीज़ हैं, वो आनी शुरू हो जाती हैं। एक तीसरा फेज़ है जिसमें कि बोर्डम आनी शुरू हो जाती है, जहाँ पे, और वो करीबन पाँच या दस वर्षों बाद शुरू होता है, जब एक दूसरे को बहुत जानते हैं, टोटली टेकन फॉर ग्रांटेड। और तीनों फेजेस के लिए जो समाधान है वो फिर अलग अलग तरह के होने चाहिए।
हर बार ये इल्ज़ाम आता है कि मैं तो वैसा का वैसा हूँ या मैं तो वैसे की वैसी हूँ, तुम बदल गए, मुझमें तो कोई चेंज नहीं आया है, तुम बदली हो या तुम बदले हो।
बदलाव समय के साथ-साथ हर व्यक्तित्व में आता है। हम सब ग्रो कर रहे हैं कॉन्स्टेंटली, तो शादी के बाद भी धीरे-धीरे बदलते रहते हैं, लेकिन कई बार वो बदलाव इतना धीरे है कि हमें शुरू में नहीं पता चलता, लेकिन अचानक से कुछ समय बाद लगता है कि आप तो बदल गए हैं, पहले की तरह नहीं हैं। पर उस चीज़ को एक्सेप्ट करना ज़रूरी है कि अपने अंदर भी बदलाव आ रहा है। अगर हमें सामने वाला बदलावा नज़र आ रहा है तो कहीं ना कहीं वो कनेक्टेड है हमारे अपने बदलाव से भी, और दोनों में जो बदलाव आया है उसमें फिर से सामंजस्य बैठाना, फिर से उस चीज़ को एक्सेप्ट करना और उसमें अच्छाई ढूंढना कि कुछ नई क्वालिटीज़ भी धीरे-धीरे डेवलप हो रही हैं। एक मैच्योरिटी का लेवल फ़र्क हो रहा है या और चीज़ों में स्टेबिलिटी डेवलप हो रही है या कंफर्ट लेवल ज़्यादा है। कई बार हम काफ़ी काफ़ी खो जाते हैं नेगेटिव्स को सोचने में कि ये चीज़ नहीं है अच्छी, वो अच्छी नहीं है, या आपने मेरी फॉल्ट्स फाइंड फॉल्ट फाइंडिंग बहुत होने लग जाती है, आपने ये नहीं किया, आपने मेरे लिए ये नहीं किया, या आपने तो ये वादा किया था उसको आपने पूरा नहीं किया, और हम फोकस दूसरे पे ज़्यादा डालने लग जाते हैं, जिसको हम इंग्लिश में भी एक बार कहते हैं यू स्टेटमेंट्स। बट उसकी जगह हमें वापस अपने ऊपर आना है कि मैंने क्या चीज़ें की हैं, मैंने कितना निभाया है।
इस रिश्ते में प्यार से भी ज़्यादा रिस्पेक्ट की कितनी ज़रूरत है?
मैं समझती हूँ कि रिस्पेक्ट का तो शायद सबसे बड़ा रोल है, एज अ mutual respect का होना शादी में एक दूसरे के लिए एज अ पर्सन, कि उसकी वर्थ हम समझते हैं एज अ पर्सन, उसकी जो क्वालिटीज़ हैं, कमियां हैं, पूरा जो भी वो पर्सन है उसको रिस्पेक्ट होना देना बहुत ज़रूरी है। और प्यार का ये मतलब ना निकालें कि हम कभी भी कुछ भी कह दें तो उस इंसान को बुरा नहीं लगना चाहिए क्योंकि हम एक्चुअली इतना प्यार करते हैं।
हम्म।
ये मेरे ख्याल से गलत फ़ायदा उठाने वाली बात है। कुछ कन्वेंशंस हैं, कुछ एटिकेट हैं जो हमें फिर भी मेंटेन रखने हैं।
कई बार हम ये कहते हैं कि हम तुमसे इतना प्यार करते हैं तो ये तो एक्सपेक्ट करेंगे ही, मतलब हम आ, ये चाहते हैं कि तुम ये करो।
मैं आपको प्यार करता हूँ इसलिए आप मेरे लिए ये करें, नहीं करेंगे तो मेरी आपसे आपके लिए रिस्पेक्ट नहीं रहेगी।
हम्म। हम्म।
तो फिर तो वो एक कमोडिटी हो गई ना जिसको आप नाप तोल के देख रहे हैं।
हम्म।
प्यार तो एक्चुअली अनकंडीशनल होना चाहिए। अगर दूसरे से कोई प्यार करता है तो उसकी कमियों को नहीं देखना चाहिए, उसको ज़्यादा रिस्पेक्ट देनी चाहिए। अगर वो नहीं हो रहा तो वो प्यार नहीं है, वो प्यार के नाम पे दूसरे को थ्रेटन करने का एक टूल हो गया।
हम्म, तो somewhere we need to understand.
ये हाँ, या जैसे अपनी नीड्स को फुलफिल करने का एक ज़रिया है जिसको हम प्यार का नाम दे रहे हैं, पर शायद जैसे डॉक्टर शर्मा ने कहा कि हम गलत समझ रहे हैं, क्योंकि इस प्यार में ज़्यादा एक सेल्फिशनेस वाली चीज़ लग रही है कि मेरी नीड्स फुलफिल हो रही हैं मैरिज में कि नहीं, जबकि प्यार या शायद सच्चा रिलेशनशिप, असली अच्छा चलने वाला रिलेशनशिप वो होगा जहां हम दूसरे की नीड्स को भी समझ रहे हैं और फुलफिल करने की पहले सोच रहे हैं।
बिल्कुल गुंजन जी, डॉक्टर शर्मा हम लोगों के बीच भी पहुँचे और उनसे जाना कि उनकी क्या मैरिज में या वो क्या समझ रहे हैं कि मैरिज में तनाव इन दिनों है या नहीं। आइए चलते हैं।
शादी से पहले मैं हमेशा ये सोचता था कि मेरी वाइफ जो है वो वेल एजुकेटेड हो, पढ़ी लिखी हो, समझदार हो और वर्किंग वुमेन हो। लेकिन मुझे लगता है कि मुझे कुछ ज़्यादा ही मिल गया। अब मेरी वाइफ जो है बहुत ही एम्बिशियस है और बीइंग अ मदर कई बार उन्हें ज़्यादा ज़रूरत है अपने घर पे टाइम, अपना टाइम देने की। लेकिन वो एक्सपेक्ट करती हैं कि मुझे उसमें आगे बढ़ के अपना रोल अदा करना चाहिए। अब फॉर इंस्टेंस पीटीएम में जाना है, अगर बच्चे के पीटीएम में जाना है, वो चाहती हैं कि अगर एक बार मैं गया हूँ तो एक बार वो जाएंगे, और कभी ऐसा हो कि उसे लगातार दो बार जाना पड़े तो यही हमारे बीच में झगड़े का कारण बन जाता है। अभी इतना ज़्यादा आगे बढ़ चुका है ये सब मामला, मुझे समझ नहीं आता एक्चुअली वो चाहती क्या है। मुझे तो लगता है कि वो शायद बात बात में उसे झगड़ना ही चाहती है। इवन घर की जो सिचुएशन है वो इतनी ज़्यादा ख़राब है, बच्चों के ऊपर उसका गलत इफेक्ट पड़ता है। इवन कई बार मैं सोचता हूँ कि शायद शायद डाइवोर्स इसका एक सोल्यूशन हो, बट फिर मुझे लगता है कि नहीं, बच्चों का जो लाइफ है वो ख़राब होने का चांस है।
मतलब मुझे समझ ही नहीं आ रहा है कि मैं इसको कैसे टैकल करूँ। उसका कैरियर इंपॉर्टेंट है तो you know मेरा कैरियर भी तो इम्पोर्टेंट है। अगर मैं ठीक से अपना काम नहीं कर पा रहा हूँ तो उसका इफ़ेक्ट मुझे लगता है मेरी लाइफ पे हर जगह आता है। मैं खुद फ्रस्ट्रेटेड फील करता हूँ।
मेजर कारण जो समझ में आ रहा है वो है विमेन का भी जो बदलता स्वरूप है, रोल रिवर्सल की भी बात हो रही है, रोल चेंजिंग की बात है कि अब वो कमा भी रही है, अपनी आ, समाज में अपनी जगह बनाती जा रही है और कहीं ना कहीं आ, दोनों बराबरी के आ, उस पर खड़े हो जाते हैं जब भी एक मैरिज में होते हैं। यहाँ पर मेल ईगो आए या ना आए,
सालों से, सदियों से रादर एक रोल था कि मेल्स जो हैं वो काम करेंगे और प्रोवाइड करेंगे और वुमेन जो है वो घर में रहेगी। लेकिन फिर देखा गया कि वुमेन जब काम करती हैं तो बाय एंड लार्ज उनमें आदमियों जितनी ही काम करने की शक्ति है, क्षमता है और हर तरह के काम में वो उनके साथ कंधे से कंधा मिला के चल सकती हैं। लेकिन जो दूसरे काम हैं जो कि घर में होते हैं या जो बच्चों को बड़ा करने की बात है, वो कहीं ना कहीं लगता है कि कॉम्प्रोमाइज़ हो जाते हैं, मेल्स को एटलीस्ट लगता है, जो कि शायद सच ना हो। अगर इस चीज़ को समझा जाए कि क्योंकि हम दोनों काम कर रहे हैं, दोनों एक अपना स्थान बनाने की कोशिश कर रहे हैं, और अगर दोनों एक दूसरे की इसलिए इज़्ज़त करेंगे तो रिलेशनशिप आगे बढ़ेगी, कम नहीं होगी। और इसीलिए अगर दोनों मिलके घर के काम भी करें, दोनों मिलके बच्चों को भी पालें, तो उसमें एक नए प्रकार का सुख मिलेगा। It is a question of shift in attitude.
कई बार जैसे आपने कहा कि सारी बातें हम नहीं शेयर करते हैं क्योंकि खुद भी नहीं जान पाते, कुछ इमोशनल बैगेजेस हम साथ लेकर चल रहे होते हैं, क्या वो मेरे इस मैरिज में तनाव क्रिएट कर सकता है?
कई बार हमारी पास्ट लर्निंग्स हमारी खुद की फैमिली से भी जुड़ी होती हैं, जैसे हमने अपने पेरेंट्स की मैरिज या और कोई सिग्निफिकेंट इंपॉर्टेंट जो हमारी रिलेशनशिप रही है इन द पास्ट बड़े लोगों से, उस मॉडल पे हम बेस कर लेते हैं और जाने अनजाने एक तुलना करने लग जाते हैं कि मेरे फादर तो ऐसा करते थे, उन्होंने तो फैमिली के लिए ये सब किया, आप उस तरीके से नहीं हैं। तो कई बार हम ये बातें कहते भी नहीं हैं, लेकिन मन ही मन अंदर दबी होती हैं और हम ये तुलना करने लग जाते हैं कि मेरे फादर की तरह परफेक्ट मेरे हस्बैंड हैं कि नहीं, या हस्बैंड की तरफ से कि मेरी मदर तो इतना अच्छा खाना बनाती हैं, मेरी मदर ने तो इतना सेक्रीफाइस किया, तुम उस तरीके से क्यों नहीं परिवार में मिलजुल के कर पा रही हो। तो पुरानी तुलनाएँ हम करने लग जाते हैं जिससे काफ़ी नुकसान होता है। पर समाधान यही है कि हमें इन दोनों चीज़ों को अलग-अलग रखना है कि मेरा जो पास्ट था उससे मैं अपने प्रेजेंट को इन्फ्लुएंस होने की, बचाने की कोशिश करूं। मैं अपने को हमेशा ये याद दिलाऊं कि नहीं, ये पर्सन एक अलग व्यक्ति है, नया व्यक्ति है, जिसको मुझे जैसे ये हैं वैसा समझ के चलना है, वैसा एक्सेप्ट करना है और इनसे एक नया रिलेशनशिप बनाना है।
तो कौन सी वो बातें हैं जो मुझे इस बात के बारे में आगाह करती हैं या मुझे बता देती हैं कि मेरी मैरिज अब कहीं ना कहीं डावाडोल होने लगी है और मुझे उसे एकदम से फिर पुख्ता करना है या फिर पकड़ लेना है?
अ, सबसे पहले तो मैं उन पैरामीटर्स की बात करना चाहूँगी जिनकी वजह से मैरिज एक सक्सेसफुल या एक हैप्पी स्टेबल मैरिज हो सकती है, जहाँ तक मैं समझती हूँ। सबसे इम्पोर्टेंट है एक ओपननेस हो कम्युनिकेशन में कि हम अपने mann ki baat दूसरे तक रख पाएँ और दूसरे के mann ki baat भी बहुत ध्यान से सुनें और समझें। दूसरा, फीलिंग्स को शेयर करें, अपने इमोशंस को ज़रूर बांटें। अपने मन ही मन अगर हम उदास हैं, किसी चीज़ से परेशान हैं, उसको मन ही मन दबा के ना रख लें कि कोई बात नहीं, बताने से क्या फ़ायदा। मेरे ख्याल से बताने से हम ज़्यादा चांस देंगे दूसरे इंसान को भी हमें समझने के लिए। तो फीलिंग्स को बांटना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तीसरा, टाइम स्पेंड करना। चाहे हम कितना भी बिज़ी हों अपनी अपनी लाइफ्स में, अपने अपने इंटरेस्ट्स को फॉलो करने में, लेकिन रोज़ एक दूसरे के लिए समय ज़रूर निकालें, एक दूसरे के दिन के बारे में जानें, कैसा रहा, आगे की क्या प्लानिंग है, नहीं है, थोड़ा सा शेयर ज़रूर रोज़ करें, एक दूसरे को ट्रस्ट करें। मतलब बेनिफिट ऑफ द डाउट देना ज़रूरी है। हर समय अगर हम शक की निगाह से देखेंगे या सोचेंगे कि कोई हमसे कुछ छुपा रहा है या कुछ गलत सोच के उसने इसलिए ऐसा किया हमारे लिए, तो इस तरीके से फिर प्रॉब्लम ज़्यादा आती है। तो क्लैरिफिकेशन ज़रूरी है, बेनिफिट ऑफ डाउट देना ज़रूरी है, पॉजिटिव सोचना जिसे कहते हैं, एक ऑप्टिमिस्टिक आउटलुक होना ज़रूरी है कि ज़रूर अगर हमें कुछ गलती लग भी रही है सामने वाले की तो हम क्लैरिफाई करें, पहले से धारणा ना बना लें, अज्यूम ना कर लें कि इन्होंने ऐसा इसलिए किया क्योंकि ए बी सी डी, तो उससे अपनी अजम्पशंस बनाते रहेंगे तो प्रॉब्लम ज़्यादा है। और इन सबको अगर सोच के चलें तो एक अच्छी फाउंडेशन बनाई जा सकती है शादी में। हाँ, लेकिन अगर फिर भी आप जैसे आपने जैसे कहा कि हम कैसे पहचानें कि प्रॉब्लम खड़ी हो रही है, तो उसका सबसे पहला साइन मेरे ख्याल से कम्युनिकेशन ब्रेकडाउन ही है, जिसमें हम इंफॉर्मेशन शेयर करना कम कर देते हैं, ज़रूरी चीज़ें भी और छोटी-छोटी बातें भी एक दूसरे को बताना ज़रूरी नहीं समझते, तो इन्फॉर्मेशन शेयर कम होती है।
हम्म।
क्रिटिसिज्म्स बढ़ने लगते हैं कि हम अपनी बात में सरकास्टिक टोन ज़्यादा ला रहे हैं, वही बात हम अच्छे तरीके से कह सकते हैं लेकिन हम क्रिटिकली कहते हैं, दूसरे को पुल डाउन करके, फॉल्ट फाइंड करके कहते हैं वही बात, या नैग करके कहते हैं, बार-बार एक ही बात कहते रहेंगे, प्रेशर डालेंगे और दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश करेंगे। तो कम्युनिकेशन ब्रेकडाउन आई थिंक सबसे इम्पोर्टेंट वो है पैरामीटर जिससे लगता है कि मैरिज की क्वालिटी पे असर पड़ रहा है सिग्निफिकेंट।
इसी के साथ छोटी छोटी चीज़ें, हम इकट्ठे बैठना बंद कर देते हैं, इकट्ठे हंसना बंद कर देते हैं, कॉमन गोल्स कहीं बिखर जाते हैं, कॉमन इंटरेस्ट्स नहीं रहते, फिज़िकल रिलेशनशिप्स कम हो जाती हैं, जो दूसरे सिग्निफिकेंट अदर्स हैं, परिवार वाले या दोस्त, उनसे हम कटने लगते हैं।
हम्म, हम्म,
कहीं ना कहीं ज़रूरी हो जाता है ये देखना कि पहले जो रिलेशनशिप थी अगर वो बेस्ट थी और उसमें अब कंपैरिजन में कमी हो गई है, दूसरों के साथ नहीं कंपेयर करें, लेकिन आपके मन में जो बेस्ट पॉसिबल रिलेशनशिप का एक ख्वाब है या कभी थी और वो आज बदल गई है, तो फिर उसे बाहरी कारणों नहीं पर एक रिलेशनशिप में कमी के कारण के रूप में ज़रूर देखें।
क्या पहला कदम उठाएँ ताकि हमारा जो ये रिश्ता है ये फिर स्ट्रांग हो पाए?
देखिए, पहला कदम तो हमेशा ये है कि आइडेंटिफाई द प्रॉब्लम, महसूस करें कि कुछ है, उसके बाद क्या है, अपने लिए कम से कम, दूसरे के लिए तो आप नहीं कर सकते, लेकिन अपने लिए आइडेंटिफाई करें कि क्या-क्या इश्यूज़ हैं जिनको ठीक करना ज़रूरी है। एक एक करके जो नॉन थ्रेटनिंग चीज़ें हैं, तुमने ये कर दिया की बजाय हमारी रिलेशनशिप में ये चेंज आ रहा है, हम क्या कर सकते हैं, अगर उस टोन में एक डिस्कशन, एक डायलॉग शुरू करें और उसे समय दें और सिर्फ नेगेटिव के ऊपर ही नहीं फोकस करें, जो पॉजिटिव चीज़ें हैं, जो एक दूसरे के अच्छाइयाँ हैं, उनको अगर हम उभार के ला सकते हैं तो फिर वो एक प्रोसेस जब शुरू होता है तो उसके बाद वो पूरी तरह से ठीक हो सकता है।
गुंजन राइडर जी और doctor Awadhesh Sharma ji, thank you so much, आप इस तरह से हमारे साथ कार्यक्रम में शामिल हुए। धन्यवाद।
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 ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आज हमारी मैरिज जो है वो किस कगार पर खड़ी है। हमारे सामने सारे विकल्प हैं, हमें खुद समझ में आ रहा है कि किधर हमारा रिश्ता जा रहा है। ज़रूरत इस बात की है कि हम सचेत हो जाएं और आज जो बातें हमने समझी हैं कि किस तरह से कम्युनिकेशन अगर ब्रेक होता नज़र आ रहा है तो ज़रूरत इस बात की है कि ख़ुद में आए बदलाव को भी देखें। हर बार जब भी हम कम्युनिकेशन चैनल्स को खोलने की कोशिश करें, पहले अपने आप को हर नेगेटिविटी से परे लेकर जाएं, क्योंकि इल्ज़ाम लगाने का मन तो बहुत करता है, हर्ट बहुत डीप है, लेकिन उस डीप हर्ट को हमें खुद ही सॉल्व करना है, खुद को ही हमने जो है हील करना है, तभी तो ये रिश्ता बचाया जा सकता है। बहुत सी बातें ऐसी हैं मन की जो कहीं ना कहीं दूर तक, अंदर तक दबी हैं, उन सबको बाहर निकालें। शायद थोड़ा दर्द होता है, लेकिन फिर हीलिंग के प्रोसेस से हम गुजरते हैं। तो ये प्रोसेस हमारे इस कार्यक्रम में होता है। आप अपना फीडबैक हमें ज़रूर दें। हमारा ईमेल आईडी है contact us at Mann Ki Baat dot com और हमारा वेबसाइट एड्रेस है W W W dot Mann Ki Baat dot com. आज की मन की बातों का सार, समय के साथ आप दोनों में और विवाह में बदलाव आएगा, इस सच को स्वीकारें। झगड़े और मतभेदों का अपने विवाहित जीवन पर स्थायी असर ना पड़ने दें। एक दूसरे के व्यक्तित्व और विचारों का सम्मान करें।
Convert yours and mine into ours with your spouse. आने वाली कड़ी में इसी रिश्ते पे, यानी कि मैरिज में इन-लॉज का जो प्रभाव है, जो हमारे बाकी रिश्तेदारों का जो प्रभाव है, वो किस तरह से क्या सिर्फ तनाव क्रिएट करता है या हमारे लिए सपोर्ट भी हो सकता है, इसी पर चर्चा करेंगे। फिलहाल आपसे विदा लेते हैं। नमस्कार।